सो दोस्तों, मैं आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला दोस्तों कि आप yono SBI के अंदर यानी कि दोस्तों 2022 के अंदर आप किस तरीके से दोस्तों yono SBI में आप रजिस्ट्रेशन करेंगे, यानी कि दोस्तों रजिस्ट्रेशन का जो प्रोसेस है, यानी कि दोस्तों जो आप रजिस्ट्रेशन यहाँ पर फर्स्ट टाइम किस तरीके से करोगे। बहुत सारे लोगों को दोस्तों यहाँ पर लॉगिन भी प्रॉब्लम हो रहा है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, yono SBI में अगर आपका login problem हो रहा है या रजिस्ट्रेशन में किसी प्रकार का कोई दिक्कत हो रहा है दोस्तों, आज का ये वीडियो दोस्तों आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट और हेल्पफुल होने वाला है वीडियो। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा तरीका बताने वाला हूं दोस्तों जिससे दोस्तों आप लोग आसानी से दोस्तों आप लोग यहां पर पता कर सकते हैं और यानी कि दोस्तों आप लोग यहां पर इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। yono SBI में आप दोस्तों registration process, यानी कि दोस्तों मैं आपको बता दूं पूरा लाइव डेमो मैं आपको बताने वाला हूं कि login problem आपका हो रहा है, ओटीपी प्रॉब्लम हो रहा है, चाहे जो भी प्रॉब्लम एरर आ रहा है, ठीक है दोस्तों। आज का जो ये वीडियो देख लीजिएगा दोस्तों शुरू से एंड तक, तो आपको मैं बता दूं दोस्तों आपको कोई दूसरा वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगा दोस्तों। और yono SBI में दोस्तों आपको रजिस्ट्रेशन करने में किसी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं होगा। तो वीडियो को एंड तक देखना, तभी आपको जानकारी पता चलेगा दोस्तों कि हम yono SBI में login problem जो हो रहा है उसे हम किस तरीके से सही करेंगे। यानी कि दोस्तों मैं आपको बता दूं, यहाँ पर देख सकते हैं जब यहाँ पर हम वेट करते हैं, देख सकते हैं हमारा यहाँ पर इंटरफेस निकल के आ रहा है दोस्तों, प्लीज़ वेट, यानी कि system check in your mobile number. यानी कि दोस्तों मैं आपको बता दूं मोबाइल नंबर जो है वो चेक इन कर रहा है हमारे सिस्टम को, ठीक है। और हालांकि दोस्तों मैं आपको बता दूं ऐसा नहीं है दोस्तों, ठीक है, हमारा जो मोबाइल नंबर है हमारे बैंक अकाउंट के साथ लिंक है दोस्तों, ठीक है, लिंक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं साथियों इस तरीके से हमें आ जाता है दोस्तों, ऑप्शन सभी निकल के आ जाता है, ठीक है। और यहाँ पर आने के बाद हम लोग परेशान हो जाते हैं कि अब हमारे यहाँ पर तो लॉगिन हो नहीं रहा है, तो हम किस तरीके से लॉगिन करें। दोस्तों मैं आपको बता दूं सारा प्रॉब्लम का आज मैं इसी वीडियो में दोस्तों समाधान करने वाला हूं, तो वीडियो को एंड तक देखना दोस्तों, वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली दोस्तों। वीडियो को कर देना है लाइक और चैनल को हमारे लाल वाले बटन को दबा के कर देना है सब्सक्राइब दोस्तों। आगे भी दोस्तों यहाँ पर आपको इसी तरह का दोस्तों वीडियो हमारे चैनल पर बैंकिंग से रिलेटेड वीडियोस मिलती रहती है दोस्तों, और आगे भी आपको मिलती रहेगी साथियों। तो यहाँ पर ओके हम करते हैं, देख सकते हैं फिर से हमारा वो ऑप्शन से निकल के आ चुका है। तो अब आपको यहाँ पर करना क्या होगा, चलिए मैं आपको टोटल जानकारी देता हूँ दोस्तों, एंड तक जरूर देखना दोस्तों, वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं आप सभी को बता दूं दोस्तों, आपको अपना प्ले स्टोर ओपन करना है। और यहाँ पर दोस्तों बहुत सारे लोगों को यहाँ पर बोलना होगा यार तुम प्ले स्टोर क्यों खोलने के लिए बोल रहे हो। तो दोस्तों बिल्कुल आप लोग एकदम ध्यान से देखिएगा दोस्तों, बिल्कुल अच्छे तरीके से पहले समझिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं अपडेट आया हुआ है yono SBI के अंदर, ठीक है दोस्तों। तो अपडेट आया हुआ है दोस्तों, तो यहाँ हम क्या करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इसके ऊपर में हम क्या करेंगे दोस्तों, देख सकते हैं उनतीस, यहाँ पर दोस्तों उनतीस तारीख को यहाँ पर अपडेट आया हुआ है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे साथियों, यहाँ पर अनइंस्टॉल में क्लिक करेंगे, ठीक है। यहाँ पर आपका अपडेट आ रहा होगा, आप अपडेट नहीं करना है आपको, ठीक है, अनइंस्टॉल करना है, तो आपको अनइंस्टॉल में क्लिक करेंगे। उसके बाद परमिशंस मांगेगा, यहाँ पर फिर से इसे अनइंस्टॉल कर देंगे। बिल्कुल ध्यान दीजिएगा दोस्तों, बहुत ही बारीकी चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। ऐसा तरीका आपको कोई नहीं बताएगा दोस्तों जो login problem हो रहा है तो, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हमें लॉगिन का ऑप्शन, इंस्टॉल का ऑप्शन आता है, इंस्टॉल पे जस्ट क्लिक करना है।
क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ समय लगेगा दोस्तों, यानी कि कुछ आपको यहाँ पर टाइम लगेगा। तो यहाँ पर इसे क्या होना, क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर इसे हम पहले डाउनलोड होने देते हैं। अच्छी तरीके से यहाँ पर ये डाउनलोड होगा, ठीक है दोस्तों। डाउनलोड होने के बाद दोस्तों यहाँ पर हम जस्ट ओपन वाले जैसे ओपन का ऑप्शन यहाँ पर आ जाएगा, उसके बाद दोस्तों हमें यहाँ पर ओपन नहीं करना, ठीक है। आपको ओपन नहीं करना, बिल्कुल भी नहीं करना। आपको यहाँ पर एक ट्रिक लगाना है, यानी कि दोस्तों यहाँ पर हम सभी को एक अच्छा यहाँ पर एक जो नया तरीका आया दोस्तों उसी को यहाँ पर हम लोग अभी अप्लाई करने वाले हैं। तो जस्ट ऑप्शन आ चुका है दोस्तों, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसे कट करेंगे एंड आपको यहाँ पर आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, सेटिंग्स पे क्लिक करना है, ठीक है साथियों। सेटिंग में क्लिक करने के बाद के बाद दोस्तों आपको अपना मोबाइल के सेटिंग्स को ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना होगा दोस्तों, बिल्कुल ध्यान दीजिएगा। आपके सामने दोस्तों यहाँ पर सर्च बार का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा दोस्तों, तो यहाँ पर आपको सर्च करना होगा दोस्तों यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर आपको क्या लिखना है मैं आपको बताता हूँ, A double P app management. दोस्तों मैं आपको बता दूं यहाँ पर मैनेज स्पेस देने के बाद यहाँ पर आपको लिखना है दोस्तों एम ए एन। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जैसे इतना लिखोगे दोस्तों, यानी कि आपको देख सकते हैं यहाँ पर ऐप मैनेजमेंट का ऑप्शन आ चुका है, आपको जस्ट इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको ऐप लिस्ट पर क्लिक करना है ऊपर वाले में। उसके बाद साथियों आपके पास इस तरीके का डिटेल आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपके मोबाइल में जितना भी एप्लीकेशन होगा सारा एप्लीकेशन यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। आपको यहाँ पर नीचे इंस्टॉल ऑन करना है दोस्तों, आपने अनइंस्टॉल किया था तो यहाँ पर आपको नीचे yono SBI मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। सिस्टम यूज़ पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, आपके सामने यहाँ पर जैसे आते हैं दोस्तों, आपके सामने यहाँ पर दोस्तों आपको देख सकते हैं डाटा डिटेल्स यूज़ आपको इस तरीके का देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आपको दोस्तों क्या करना है, बैकग्राउंड डाटा को ऑफ करना है। उसके बाद यहाँ पर सिस्टम वाला ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद क्लियर डाटा करना है। उसके बाद ओपन पे क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पर आप जैसे ओपन पे क्लिक करेंगे यहाँ पर हमें एक नया इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आपको अलाउ बोलेगा दोस्तों सबसे फर्स्ट में। अब यहाँ पर दोस्तों हम क्या करेंगे, इसे अलाउ होने देते हैं, ठीक है दोस्तों, यानी परमिशन इसे हम देंगे। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना होगा दोस्तों। तो देख सकते हैं हमारा ये जो है दोस्तों ओपन हो रहा है। तो आपको यहाँ पर बिल्कुल भी घबराना नहीं है दोस्तों, आप लोग आप यहाँ से लॉगिन कर पाइएगा बिल्कुल दोस्तों बिना प्रॉब्लम को। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर कुछ समय लगेगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको अलाउ करना है। अलाउ करने के बाद आपके सामने फिर से दो ऑप्शन आएगा, तो आपको पहला वाला ऑप्शन पे सेलेक्ट करना है एंड अलाउ करना है। अलाउ करने के बाद दोस्तों नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद मैसेज के लिए अलाउ करना है दोस्तों। यहाँ पर हमने मैसेज को परमिशन दे दिया दोस्तों। अब आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा और यहाँ पर दोस्तों आप लोग आसानी से लॉगिन कर पाइएगा। इतना के बावजूद भी दोस्तों अगर आपको लॉगिन नहीं होता है दोस्तों, तो मैं आपको बता दूं आपको स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में दोस्तों ब्रांच पे विजिट करना होगा और वहां पर जाने के बाद दोस्तों आपको अपना मोबाइल नंबर को अपडेट करना होगा। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं जितना तरीका था दोस्तों, जो ट्रिक था मैंने आप सभी को सारा बता दिया दोस्तों डिटेल में। अगर इस तरीके से नहीं होता है दोस्तों तो आपको बैंक जाना ही पड़ेगा। वीडियो अच्छा लगा दोस्तों तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे।